सीतापुर गांव में दो भाई रहते थे, सोनू और विनोद। माता-पिता के देहांत हो जाने के बाद दोनों भाइयों में जमीन को लेकर बहस हो जाती है।
देख विनोद, बात को समझने की कोशिश कर। मैं तेरा बड़ा भाई हूँ और मैंने तुझसे ज़्यादा माता पिता की सेवा की है, और तुझे क्या लगता है तेरे बहस करने से ये ज़मीन तेरे नाम हो जाएगी? भैया, मैंने कब कहा कि मुझे सारी ज़मीन चाहिए? कम से कम हमारी जितनी ज़मीन है उसे बराबरी में तो बांटो। देख, मुझे इस बारे में कोई बात नहीं करनी। जो वसीयत बनी है उस हिसाब से घर के पीछे जो दो एकड़ ज़मीन है वो तेरी है। अब उस दो एकड़ ज़मीन को तू बेच या उस पर खेती कर, ये तेरी मर्जी है। क्या बस दो एकड़ ज़मीन? भैया कैसी बातें कर रहे हैं, मैं आपका सगा भाई हूँ, ज़मीन का बराबरी में हिस्सा होना था, मुझे बस दो एकड़ ज़मीन क्यों मिल रही है? हाँ, क्योंकि मैंने माँ से धोखे में वसीयत के पेपर साइन करवा लिए थे और ये सारी ज़मीन मेरी है। घर के पीछे वाली ज़मीन वो है तेरी।
बेचारा विनोद निराश होकर चुपचाप वहां से चला जाता है। ऐसे ही शाम को विनोद की पत्नी पूजा विनोद को खाना देती है। विनोद को खाना खाने का बिल्कुल मन नहीं कर रहा था और वह अपनी पत्नी को खाना खाने से मना करते हुए कहता है,
देखो, मुझे भूख नहीं है, तुम खाना खाकर सो जाओ।
देखो, मैं जानती हूँ कि जेठ जी ने जो किया वह गलत है, लेकिन अब कर भी क्या सकते हैं। भगवान पर भरोसा रखो, जब भगवान एक दरवाज़ा बंद कर देता है तो दूसरा ज़रूर खोलता है।
बात तुम्हारी बिल्कुल सही है, लेकिन दो एकड़ ज़मीन में क्या होगा? खैर, भैया ने जो किया वो मुझे ज़िंदगी भर याद रहेगा।
छोड़िए, आप जाने दीजिए और खाना खा लीजिए। पूजा किसी तरह से अपने पति को खाना खिला देती है। ऐसे ही एक दिन दोपहर के समय विनोद अपनी साइकिल से कहीं जा रहा था। उसके दिमाग में बार-बार जमीन को लेकर बातें घूम रही थीं। वह एकदम से थक जाता है और अपनी साइकिल वहीं किसी पेड़ के छांव में रोककर बैठ जाता है। विनोद अपने घर की परिस्थिति और जमीन को लेकर बातें सोच रहा था। सोचते सोचते शाम हो जाती है। विनोद वहां से घर जाने की सोचता है और जैसे ही वह अपने साइकिल की ओर बढ़ता है तभी दो आदमी विनोद की साइकिल लेकर वहां से भागने लगते हैं।
अरे कौन हो तुम? अरे मेरी साइकिल तो मुझे देते जाओ, वैसे ही मैं बहुत परेशान हूँ अपनी ज़िंदगी से।
विनोद इस तरह से चिल्लाता हुआ उन दोनों आदमियों के पीछे भागने लगता है। दोनों आदमी साइकिल से भाग रहे थे और विनोद पैदल। भागते भागते विनोद का पैर एक बड़े से पत्थर से टकराता है और वो नीचे गिर जाता है। विनोद बहुत परेशान था। टेंशन और चोट लगने के कारण उसकी आंखें बंद हो जाती हैं।
ऐसे ही अगली सुबह विनोद की जब आंखें खुलती हैं तो वह अपने घर के बिस्तर पर लेटा हुआ था। बगल में उसकी पत्नी बैठी हुई थी, तभी विनोद अपनी पत्नी से कहता है,
मैं यहाँ कैसे आया पूजा?
देखिए आप यहाँ कैसे आए या फिर आपके साथ क्या हुआ वो सब छोड़िए। मैं अच्छे से समझ रही हूँ कि आपको अपने भाई द्वारा किया हुआ छल याद आ रहा है। जो हुआ उसे भूल जाओ, बस इतना याद रखो कि अभी आपके पास जो है उसी में खुश रहो। दो एकड़ ज़मीन है ना हमारे पास, हम उसी में खुश हैं।
बात तुम्हारी सही है पूजा, लेकिन इतनी महंगाई में आखिर कैसे हम अपना जीवन जिएंगे?
देखिए आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए, जिनके पास ज़मीन नहीं होती क्या वो लोग इस दुनिया में जीते नहीं हैं क्या? जिनके पास घर नहीं होता या उनका कोई सहारा नहीं होता, क्या वह लोग इस दुनिया में जीते नहीं हैं? जो हुआ उसे भूलकर आगे के बारे में सोचो कि अब आगे क्या करना है।
मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा, आखिर मैं क्या करूं? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा।
अरे छोटे से शुरुआत करो, तरक्की करने के लिए इंसान को नीचे से शुरुआत करनी होती है। इसीलिए आप मार्केट में सब्जी बेचना शुरू करो और आप टेंशन मत लो, पैसों का इंतजाम मैं कर लूंगी।
तुम कहाँ से पैसों का इंतजाम करोगी?
अरे मैं सब कर लूंगी, आप बस भरोसा रखिए। ऐसे ही अगले दिन पूजा अपने कुछ जेवर विनोद से बिना बताए एक सुनार की दुकान पर ले जाती है और उन जेवर को गिरवी रखकर सुनार से कुछ पैसे उधार ले आती है और उन पैसों को अपने पति विनोद को देते हुए कहती है, देखिए ये रहे पैसे, हो गए पैसों का इंतजाम। और अब ये मत पूछना कि मैंने इन पैसों का इंतजाम कैसे और कहाँ से किया है। आप बस काम पर फोकस करो, इन पैसों को ले जाकर मार्केट से ताज़ी-ताज़ी सब्जियां खरीद कर ले आना और उन्हें बाजार में बेचना शुरू कर दो।
सच में मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ कि मुझे तुम जैसा जीवन साथी मिला है। तुम मेरे हर सुख दुख में साथ खड़ी रहती हो।
अच्छा बाबा ठीक है, अब ये बातें बाद में भी हो सकती हैं, पहले काम पर जाओ। विनोद पैसों को लेकर मार्केट से ताज़ी-ताज़ी सब्जियां खरीद के अपने सर पर सब्जियों का टोकरा उठाकर घर की ओर आ रहा था और सड़क पार करने के दौरान विनोद का बैलेंस बिगड़ जाता है और वह सड़क पर गिर जाता है। उसकी सारी सब्जियां सड़क पर फैल जाती हैं। गाड़ियों के आने जाने से सारी सब्जियां कुचल के सत्यानाश हो जाती हैं। ये देखकर विनोद हताश हो जाता है। किसी तरह से खुद को संभालता हुआ विनोद उदास मन से घर आता है। विनोद को इस तरह से देखकर पूजा विनोद से बोलती है, क्या हुआ, इतना परेशान क्यों हो और सब्जियां कहाँ हैं? आपने सब्जी नहीं खरीदी क्या?
पूजा, मैं मर जाना चाहता हूँ। मैं परेशान हो गया हूँ अपनी ज़िंदगी से। मेरे साथ बार बार तुम भी परेशान हो रही हो। मैं जो भी काम करने के बारे में सोचता हूँ वो काम बार बार ख़राब हो जाता है। ना किस्मत ही साथ दे रही है, ना ही भगवान मेरा साथ दे रहा है। इसलिए अब मुझे नहीं जीना।
कायरों वाली बातें मत करिए आप। जीवन में उतार चढ़ाव आना आम बात है और इस तरह से हार मानना कायरता होती है। मर जाने से कुछ होगा क्या? अरे आप अपनी जिम्मेदारियों से ऐसे कैसे पीछा छुड़ा सकते हैं?
क्या करूँ पूजा, तुम ही बताओ ना। आज मैं सब्जी लेकर आ रहा था, अचानक से मेरा बैलेंस बिगड़ा और मैं सड़क पर गिर गया। सारी सब्जी खराब हो गई। एक गरीब के जीवन में जब ऐसी परिस्थिति आती है तो वो इस तरह से परेशान हो जाता है कि उसे मौत के सिवा कुछ दिखाई ही नहीं देता।
इतना बोलकर विनोद रोने लगता है। पूजा अपने पति को संभालती है। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं और एक दिन विनोद किसी काम से अपने घर लौट रहा था। रास्ते में उसे एक बूढ़ा व्यक्ति दिखाई देता है जिसके सर पर एक टोकरी थी। उस टोकरी में सिर्फ एक ही लौकी थी। बूढ़ा व्यक्ति सड़क पार कर रहा था। अचानक से एक गाड़ी उस बूढ़े व्यक्ति को टक्कर मार देती है। बूढ़ा व्यक्ति सड़क किनारे जाकर गिर जाता है। उसके पैर में और सर में चोट आ जाती है। विनोद भागता हुआ उस बूढ़े व्यक्ति के पास जाता है और उसके चोट को अपने गमछे से पोंछता हुआ कहता है,
अरे बाबा, न जाने कैसे कैसे लोग हैं इस दुनिया में, ठीक से गाड़ी भी चलानी नहीं आती। अरे बेटा, मेरी लौकी कहाँ गई?
विनोद बूढ़े व्यक्ति की टोकरी और लौकी लाकर उसे देता है। लौकी देखकर बूढ़े व्यक्ति की जान में जान आ जाती है। बूढ़ा व्यक्ति चल फिर नहीं पा रहा था। विनोद किसी तरह से उस बूढ़े व्यक्ति को अपने घर ले आता है और पास के ही डॉक्टर को घर बुलाकर उस बूढ़े व्यक्ति की मरहम पट्टी करवाता है। ये देखकर बूढ़ा व्यक्ति विनोद से बोलता है,
बेटा, तुमने मेरे लिए इतना किया, उसका बहुत बहुत शुक्रिया। वरना आजकल के समय में किसी के पास इतना समय नहीं कि वो किसी की मदद कर पाए। बेटा, मुझे बहुत जोर से भूख लगी है, क्या तुम मुझे खाना खिला सकते हो? हाँ हाँ बाबा, क्यों नहीं, यह भी कोई बोलने वाली बात है क्या? मैं तो पहले से ही आपके लिए खाना बनवा रहा हूँ। मेरी पत्नी आपके लिए लौकी की भुजिया और रोटी बना रही है। क्या तुमने मेरी लौकी की सब्जी बना दी? अरे नहीं बाबा, हमने आपकी लौकी की सब्जी नहीं बनाई है। आपकी लौकी तो वो रखी है, मेरे घर में पहले से ही लौकी रखी हुई थी, इसलिए मैंने आपके लिए लौकी की सब्जी बनवाई है। वैसे मुझे लौकी बहुत पसंद है। खैर, अब जल्दी से खाना लेकर आओ, मुझे बहुत भूख लगी है।
इतना बोलकर विनोद उस बूढ़े व्यक्ति के लिए खाना ले आता है। बूढ़ा व्यक्ति पेट भर के खाना खाता है और विनोद और उसकी पत्नी को खूब सारा आशीर्वाद देकर सो जाता है। विनोद और पूजा भी खाना खाकर सो जाते हैं। ऐसे ही अगली सुबह जब विनोद और पूजा की आंख खुलती है तो वह दोनों देखते हैं कि बूढ़ा व्यक्ति वहां से गायब है। वह दोनों पूरे घर में और घर के बाहर बूढ़े व्यक्ति को ढूंढने लगते हैं। बूढ़ा व्यक्ति उन्हें कहीं नहीं मिलता, लेकिन बूढ़े व्यक्ति की लौकी वहीं बिस्तर पर रखी हुई थी। विनोद उस लौकी को हाथ में लेकर कहता है,
अरे ये क्या बाबा, अपनी लौकी ले जाना भूल गए?
तभी उस लौकी में से आवाज आती है और वह लौकी विनोद से बोलता है,
नहीं नहीं विनोद, मैं लौकी सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे लिए हूँ। मैं एक जादुई लौकी हूँ और मुझे यहाँ पर तुम्हारी मदद करने के लिए भेजा है, क्योंकि तुमने अपने जीवन में बहुत उतार चढ़ाव देखे हैं। उसके बावजूद तुमने अपने मन में कभी किसी के लिए बुरी भावना नहीं रखी है। इसीलिए मैं तुम जैसे सच्चे और अच्छे इंसान की मदद करना चाहती हूँ।
क्या सच में तुम एक जादुई लौकी हो और तुम मेरी मदद कैसे कर सकती हो?
मैं एक जादुई लौकी हूँ और तुम मेरी मदद से अपने हर काम को आसान कर सकते हो। तुम्हें जब भी मेरी ज़रूरत पड़े तुम मुझसे हर वो चीज़ मांग सकते हो जिनकी तुमको ज़रूरत हो। मैं तुम्हें तुरंत वह चीज़ लाकर दूंगी।
विनोद जादुई लौकी पाकर बहुत खुश हो जाता है और वो जादुई लौकी से तुरंत अपने खाने पीने की कुछ चीज मंगा लेता है। लौकी तुरंत विनोद की इच्छा पूरी कर देती है। ऐसे ही अब विनोद धीरे धीरे जादुई लौकी की मदद से अपने खेत में लौकी की खेती करना शुरू कर देता है। विनोद की जमीन अब उपजाऊ हो जाती है। विनोद लौकी के साथ साथ कई अन्य सब्जी की भी खेती करना शुरू कर देता है। कुछ ही समय में विनोद बहुत ही सुंदर सा मकान बना लेता है और धीरे धीरे कई सारे खेत भी खरीद लेता है। विनोद की ये तरक्की देखकर सोनू को अपने किए पर पछतावा होता है।
मेरे भाई ने आज अकेले इतनी तरक्की कर ली है और मैं हमेशा छल कपट लालच में ही रह गया। अगर आज हम दोनों भाई साथ साथ होते तो आज हम दोनों साथ में मिलकर तरक्की कर रहे होते।
सोनू को अपने किए पर पछतावा हो रहा था। एक बार के लालच ने जीवन भर के लिए उसे उसके भाई से अलग कर देता है। और विनोद और पूजा से हमें ये भी सीख मिलती है कि जीवन में अगर बुरा वक्त चल रहा है तो एक दिन अच्छा वक्त जरूर आएगा।